पहली बार अखिल भारतिया मारवारी सम्मेलन असम परदेश समीती का नौवा वार्सिक अधिवेशन यहाँ आयोजीत हो रहा है तिन्सुक्या के मानो काल्यान भौन में आयो जी थोरा आप देख रहे हैं कि हमारे पीछे पतादिकारी बैट चुके हैं अधिवेसान आरम होने वाला है इससे पहले एक बहुती सुन्दर सोभा यात्रा निकाली गई जिसमें असम के विभिन जीलों से आये साखा समीतियों के तिन्सुक्या ही पूरे असम का रूप ले चुका है क्योंकि यहां जोरहार, सीवसागर, बरपथार हर जगा, हर जगा से यहां महिलाएं उपस्तित हैं सब के चेहरे पर एक रोनक है क्योंकि नारी सक्ति, राष्ट सक्ति के उद्देश के साथ इस अधिवेसन का आयोजन कि जा रहा है, और हमारे साथ यहां उपस्तित हैं तिन्सुक्या साखा की मधु अगरवाल सचीव, जो आतित्थ में, अतितियों को आतित्य परदान करने में ब्यस्त है, इसी ब्यस्तता के मध्ध, आप क्या कहना चाहेंगी, कैसा लगा है आपको, आज यहां से सभी कोई खू आतिया द्यक चाहिए और बाकी सभी साखाओं से सभी बहने आई है, आज हम लोगों को बहुत कुसी हो रही है क्योंकि हमारी सभी बहने साखाओं आई है, इसलिए मैं कुसी से बहुत भरपूर, कुसी से उस्ता मना रहे हैं, धन्यवाद, आप देख रहे हैं कि अधिवेश का हम परशारण साम के बक्त करेंगे, और आप देख रहे हैं कि सब के चेहरे पर मुस्कुराहाथ है, आप कि साखाशा है? कृट अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा अरेंजमेंट है और खाना पीना और अरेंजमेंन है जगास प्र बहुत घ़े वार्थरा Fit परकाल परमुख महने है और हमारा जो अशम परांत में 36 साखाएं है और उसमें हमारे 1100 मेंबर्स हैं और हम हमेशा ही जन जागरन ही तू परकरिया परन परकल पे तू अच्छे-चे कारे करते रहते हैं और मैं आसा करती हूँ कि आगे भी हम अच्छे-चे कारे करती रहूँ धन्यवाद हमारी सुबकामना हैं सब के साथ और अब अधिवैसान आरम होने जा रहा है हम इसका पूरा बेवरा साम के बक्त पिक निउस में चलाएंगे तब तक के लिए धन्यवाद